सब्सक्राइब कीजिए tech guru support चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। Dosto ish video में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके मोबाइल में WhatsApp open nahi ho raha hai WhatsApp nahi khul raha hai तो फिर इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करें। मैं आपको कुछ स्टेप बताऊंगा, उसको अगर आप लोग फॉलो करते हैं सही तरीके से तो फिर आपका WhatsApp open हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैंने WhatsApp को इंस्टॉल कर रखा है और ये अभी ओपन नहीं हो रहा है मेरे मोबाइल में। तो अगर आपका ये प्रॉब्लम आ रहा है तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने मोबाइल का नेटवर्क चेक कर लेना है। अगर उसका नेटवर्क कनेक्शन ठीक है तो फिर हम लोग बढ़ते हैं अपने दूसरे स्टेप पर। यहाँ पर WhatsApp पर लॉन्ग प्रेस करके रखिए। उसके बाद यहाँ पर आपको तीन डॉट मिलेगा या फिर यहाँ पर ऐप इन्फो का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा डेटा यूजेस, इस पर आपको क्लिक करना है। और अगर यहाँ पर आपका ये दोनों ऑप्शन इनेबल नहीं है, मोबाइल डेटा और वाईफाई, तो इसको इनेबल कर लीजिएगा। अगर आपका ये ऑप्शन इनेबल नहीं रहता है तो आपका जो WhatsApp है ना वो आपके मोबाइल डेटा या फिर वाईफाई को यूज़ नहीं कर पाएगा, और जब वो इसको यूज़ नहीं कर पाएगा तो फिर आपका WhatsApp कैसे ओपन होगा। तो अगर आप मोबाइल डेटा से WhatsApp यूज़ कर रहे हैं तो इसको इनेबल कीजिए, और अगर वाईफाई से WhatsApp यूज़ कर रहे हैं तो इसको इनेबल कर लीजिए। ओके, और आप चाहें तो दोनों को भी इनेबल कर सकते हैं। इसके बाद आप अपने WhatsApp को ओपन करके देखिए, आपका WhatsApp ओपन हो जाएगा। अगर फिर भी आपका WhatsApp open nahi ho raha hai तो हो सकता है कि आपका WhatsApp में कुछ बग आ गया हो या फिर आपका WhatsApp आउटडेटेड हो गया हो। तो आपको क्या करना है, प्ले स्टोर पर आ जाना है। प्ले स्टोर पर आने के बाद यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है WhatsApp। WhatsApp सर्च करने के बाद यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको ओपन की जगह पर अपडेट का ऑप्शन मिलेगा। अगर यहाँ पर अपडेट का ऑप्शन आ रहा है तो उस पर क्लिक करके सबसे पहले आप अपने WhatsApp को अपडेट कर लीजिए ताकि आपका जो WhatsApp है वो पूरी तरीके से अपडेट हो जाए, जो भी बग है उसमें वो चला जाए। ये करने के बाद तो आपका प्रॉब्लम ज़रूर से सॉल्व हो जाएगा। अगर फिर भी नहीं होता है तो एक दो ट्रबल शूट मैं आपको और बता देता हूँ। आपको क्या करना है, यहाँ पर फिर से अपने WhatsApp पर लॉन्ग प्रेस करके रखिए, यहाँ पर फिर से ऐप इन्फो में आइए। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्टोरेज का, इस पर आपको क्लिक करना है। स्टोरेज में आने के बाद यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा क्लियर डेटा, इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर आपको क्लियर डेटा पर कर देना है। लेकिन एक बात का ध्यान रखिएगा, जैसे आप क्लियर डेटा करेंगे तो आपका WhatsApp अकाउंट लॉग आउट हो जाएगा, तो आप चाहें तो बैकअप ले सकते हैं। तो क्लियर डेटा करने के बाद आपको दोबारा से अपने WhatsApp को उसी तरीके से लॉगिन करना होगा। जब आप WhatsApp अकाउंट बनाते हैं उसी प्रकार से आपको लॉगिन करना होगा। अपना नंबर डालिएगा, ओटीपी आएगा, वेरीफाई कीजिएगा और आपका फिर से WhatsApp लॉगिन हो जाएगा। अब मैं आपको लास्ट एक और ऑप्शन बता देता हूँ। आपको क्या करना है, अपने मोबाइल को एक बार रिबूट या स्विच ऑफ करके थोड़ी देर बाद फिर से ओपन करना है।
हो सकता है कि आपके मोबाइल में कुछ दिक्कत हो गई हो तो उसकी वजह से ओपन ना हो रहा हो। ओके, तो थोड़ी देर के लिए उसको रेस्ट पर डाल दीजिए, उसके बाद आप उसको ओपन करेंगे तो डेफिनेटली ओपन हो जाएगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।